नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आपके साथ में विटामिन सी से भरपूर बहुत ही टेस्टी और हेल्दी आंवले के मुखवास की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसे मैंने कैसे बनाया है। आंवले का मुखवास बनाने के लिए मैंने आधा किलो आंवले लिए हैं और इसको मैंने साफ़ धो करके पोंछ लिए हैं। अब हमको थोड़ी मोटी सी कद्दूकस ले लेना है और ये देखिए, और इससे आंवले को हम कद्दूकस कर लेंगे। आप इससे मोटा भी ले सकते हैं, ज़्यादा पतला हमको नहीं कीस बनाना है इसका, क्योंकि उससे इसका रस ज़्यादा छूट जाता है और फिर इसको सुखाने में दिक्कत होती है। इसलिए मीडियम साइज़ का या फिर इससे अगर मोटा चाहे तो वो भी ले सकते हैं। और इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है इसको। सारे आंवले हमको कद्दूकस कर लेना है। देखिए सीधा सीधा बहुत आसानी से कद्दूकस हो जाते हैं, क्योंकि आंवले बड़े साइज़ के होते हैं और बहुत आसानी से हम इसको कद्दूकस कर सकते हैं। तो इस तरीके से सारे आंवलों को हम कद्दूकस कर लेंगे। अगर इसमें आपको लगता है कि रस ज़्यादा है तो आप थोड़ा सा निचोड़ सकते हैं, लेकिन मैं इसका रस नहीं निकाल रही हूँ, इसमें मैं मसाले मिक्स कर रही हूँ। ये तो एक चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया है और एक चम्मच ही काला नमक है, छोटी चम्मच से एक चम्मच काला नमक, इसको हम मिला लेंगे। इसके अलावा आप अगर काली मिर्च पसंद करते हैं या फिर हींग वगैरह डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ काला नमक और जीरे से इसका स्वाद बहुत अच्छा आ जाता है। और अगर इसका रस नहीं निकालें तो ये अच्छे से नमक और जीरा को एब्जॉर्ब कर लेता है। अब इसके बाद में मैंने एक टेबल पे पॉलीथीन बिछा दिया है और इस पर हम इसको तेज़ धूप में सुखा देंगे। तेज़ धूप में सुखाने से एक दिन में ही बहुत अच्छे से सूख जाता है। तो इस तरीके से हमको फैला लेना है। तो ये देखिए मैंने पूरा कद्दूकस किया हुआ आंवला फैला दिया है। ये मसालेदार आंवला आप इसमें चाहे तो चाट मसाला या जो भी चाहे डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार। और बीच-बीच में हमको इसमें हाथ घुमाते जाना है, थोड़ा उलट-पलट करते जाएंगे तो बहुत अच्छे से सूख जाएगा। देखिए धूप और तेज़ हो गई है और ये काफ़ी अच्छे से सूख चुका है। थोड़ी देर और रहेगा। आप देखिए थोड़ा सा नरम है, लेकिन ये एक घंटे में पूरी तरह सूख जाएगा और फिर हमारा मुखवास बन करके रेडी हो जाएगा। और ये देखिए शाम होने के पहले तक ही ये बहुत अच्छे से सूख चुका है और काफ़ी क्रिस्पी हो गया है, कुरकुरा हो गया है।
आंवले का मुखवास बनकर तैयार है, इसको मैंने निकाल लिए हैं और इसको आप एयर टाइट कंटेनर में भर करके साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हो। मैंने थोड़ा सा आपको बताया, बाकी हम लोग काफ़ी बनाते हैं ये, तो आप भी इसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना कर रख सकते हैं। बच्चों को भी बहुत पसंद आता है और दिन भर आप इसको खाने के बाद खा सकते हैं, या जब भी आपको अच्छा कुछ मुंह में टेस्ट चाहिए तो आप इसको खा सकते हैं। काफ़ी हेल्दी भी होता है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। तो ये देखिए हमारा मुखवास बनकर रेडी हो गया है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई मुखवास बनाने की और ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल है तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you so much.